Hello students, welcome all of you on Akshi Academy YouTube channel. Students, मैं dimpal Katariya आपको इस प्लेटफॉर्म पे क्लास टेंथ मैथ्स का जो प्रैक्टिस पेपर है Doe ने जो लॉन्च किया है उसको सॉल्व करा रही हूँ। और आज इस वीडियो में हम case study based question जो हैं, that means जो हमारा पार्ट ए है उसका सेक्शन नंबर टू ये हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। ओके, तो बच्चों जल्दी से अपनी कॉपी पेन ओपन कर लीजिए, ठीक है, और जो भी डाउट्स है वो यहाँ पर क्लियर कर लीजिएगा। और सबसे पहले आप अपनी वीडियो को लाइक कर लेना, ठीक है, और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर ज़रूर कर लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं question number seventeen. According to which in a classroom four friends are seated at the points A, B, C and D as shown in figure. So students, आप ये देखिए यहाँ पर ये जो आपको फिगर शो हो रहा है, इस फिगर में A, B, C and D यहाँ पर क्या है, फोर फ्रेंड्स जो हैं वो बैठे हुए हैं। Okay, they are seated. Mohit and Dheeraj walk into the class and after observing for a few minutes Mohit decides to sit four points away from A along Y axis. Concept को ध्यान देना, यहाँ पे क्या कह रहे हैं, Mohit and Dheeraj walks into the class and after observing for a few points for a few minutes, यानी कि मोहित और जो धीरज है वो जब उस क्लासरूम के अंदर आते हैं तो वो क्या करते हैं, थोड़ी देर तक तो देखते हैं और कुछ मिनटों तक अवलोकन करने के बाद यानी कि देखने के बाद मोहित क्या सोचता है, he decides to sit four point away from A along Y axis, यानी कि जो भी ए है इस ए पॉइंट से वो क्या वाई अक्ष पर, वाई अक्ष आपके पास ये वाला एक्सिस होता है जो वर्टिकल यानी कि ऊर्ध्वाधर अक्ष होता है, तो यहाँ से ए से चार बिंदु दूर, ओके, फोर पॉइंट्स अवे, चार बिंदु दूर बैठने का निर्णय करता है। तो अगर हम मोहित के बारे में देखें तो बच्चा यहाँ पे ए पॉइंट है और मोहित फोर पॉइंट्स अवे, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स आपके पास क्या है, ए के है आपके पास थ्री और वाई एक्सिस पे वैल्यू क्या है फोर। अब जो मोहित है वो क्या करना चाहता है, सिर्फ एक्स एक्सिस में चेंज लेना चाहता है, तो यानी कि ये तो थ्री रहेगा और फोर में वो क्या फोर पॉइंट्स अवे, तो यहाँ पर फोर प्लस फोर हो जाएगा। क्लियर। तो ये जो पॉइंट मिलेगा this one, यहाँ पर मोहित जो है वो अपनी पोजीशन ले लेगा। And next Dheeraj wants to sit exactly in the middle of A B and C D, मतलब ये जो भी है A B C D, Dheeraj इनकी बिल्कुल एग्जैक्टली बिटवीन यहाँ पर जो है वो यहाँ पर एडजस्ट होना चाहता है, ठीक है। सो कॉन्सेप्ट है यहाँ पे first question, what is the position of Mohit seat, तो मोहित की सीट का क्या यहाँ पे पोजीशन है। तो बच्चों यहाँ पे क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले मैं क्या करती हूँ, ए बी सी डी जितने भी हैं इन सबके ना पॉइंट्स जो हैं वो यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स मेंशन कर देती हूँ, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर देखो, सबसे पहले आप देखो ए पॉइंट के लिए, देखिए ए पॉइंट, ए पॉइंट के लिए हमने देखा ये वाला है आपके पास, यहाँ पर क्या है थ्री एंड फोर। ओके, बी के कोऑर्डिनेट्स देखिए, बी यहाँ पर है, एक्स एक्सिस की वैल्यू है यहाँ पे सिक्स और वाई के लिए है सेवन।
सी के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो नाइन एंड फोर है एंड डी डी के जो कोऑर्डिनेट्स हैं आपके पास वो सिक्स एंड वन है। तो ये तो आपके पास गिवन में ए बी सी डी है। अब क्वेश्चन में आप बात करते हैं first question, what is the position of Mohit seat, यानी कि मोहित जो है उसकी सीट का क्या पोजीशन है। तो स्टूडेंट्स आपने अभी अभी यहाँ पे देखा कि जो मोहित है उसके लिए आपको क्या कहा गया है कि जो भी ए है, ओके, ए के कोऑर्डिनेट्स क्या है थ्री एंड फोर, और मोहित सिर्फ वाई एक्सिस में ना यहाँ पर फोर पॉइंट्स अवे बैठता है, तो थ्री में तो कोई चेंजेस नहीं होगा, यहाँ तो आप ज़ीरो को ही ऐड करेंगे और वाई एक्सिस में फोर ऐड कर देंगे, तो कोऑर्डिनेट्स जो है वो क्या कन्वर्ट हो जाएंगे three and eight. So B option is correct answer. Mohit की जो पोजीशन है वो हमारे लिए क्या हो जाती है थ्री एंड एट हो जाती है। क्लियर हुआ? सेकेंड क्वेश्चन देखिए अब आप, the coordinates of middle point of B and C, middle point of B and C, यानी कि जो भी बी और सी है उसका मिडिल पॉइंट बताना है आपको। तो सेकंड क्वेश्चन ले लेते हैं हम यहाँ पे। बच्चों बी के कोऑर्डिनेट्स हैं हमारे पास सिक्स एंड सेवन और सी के कोऑर्डिनेट्स क्या हैं नाइन एंड फोर। आपसे कह रहे हैं मिडिल पॉइंट, मिडिल पॉइंट का मतलब हो जाता है मध्य बिंदु, ठीक है, आपको मध्य बिंदु के निर्देशांक बताने हैं। तो बच्चों मिडिल पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स का फॉर्मूला होता है x one plus x two upon two, okay, और ऐसे ही वाई कोऑर्डिनेट्स में y one plus y two upon two. आप ना यहाँ पे वैल्यूज अप्लाई कर दीजिए जो भी हैं। एक्स वन यहाँ पे this value is x one six and x two that is nine upon two, y one, y one आपके पास सेवन है plus y two that is four upon two, six and nine आपके पास हो जाता है फिफ्टीन अपॉन टू एंड यहाँ पर seven and four eleven, so eleven upon two. आप देख रहे हैं आपके पास ऑप्शन में fifteen upon two and eleven upon two कौन सा ऑप्शन आ जाता है, ए आ जाता है। Clear? And next question, Dheeraj wants to sit at the coordinates. अब आपको बताना है कि जो धीरज है वो कहाँ पर बैठना चाहता है। तो बच्चों हमने देखा था कि धीरज क्या करना चाहता है, ये ए और ए सी और बी डी इनके जस्ट मिडिल में बैठना चाहता है। तो मिडिल में तो हमारे पास ये वाला कोऑर्डिनेट हो जाता है। अगर हम यहाँ पे इसकी वैल्यूज़ देखें तो क्या है, यहाँ पर एक्स एक्सिस की वैल्यू यहाँ पे क्या है, ये देखो ये है सिक्स, ओके, और वाई एक्सिस की वैल्यू यहाँ पे क्या है फोर। सो सिक्स एंड फोर जो है वो आपके आंसर हो जाते हैं किसके लिए, धीरज के लिए। सो सी ऑप्शन जो है वो आपका करेक्ट है। क्लियर? नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन देखिए आप, according to fourth question what is the distance between A and B, A और बी के बीच की दूरी क्या है। तो बच्चों यहाँ पर हम डिस्टेंस फॉर्मूला जो है उसकी हेल्प लेंगे, ठीक है। तो आप ए और बी के कोऑर्डिनेट्स देख लीजिए, थ्री फोर एंड सिक्स सेवन है। तो हम यहाँ पर डिस्टेंस फॉर्मूला यूज़ करते हैं। सो क्वेश्चन नंबर फोर्थ, ठीक है, ए बी, तो जो डिस्टेंस फॉर्मूला होता है यानी कि दूरी सूत्र, उसमें x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर होता है। ठीक है बच्चा, तो आप यहाँ पर ए और बी की वैल्यूज़ लिख लीजिए पहले। ए के कोऑर्डिनेट्स हैं हमारे पास थ्री एंड फोर, इसका मतलब आपके पास एक्स वन इक्वल्स टू है थ्री और वाई वन इक्वल्स टू क्या है फोर, क्लियर। एंड बी के जो कोऑर्डिनेट्स हैं that is six and C one, six and seven. तो यहाँ पे आपके पास एक्स टू की वैल्यू है कितना सिक्स और जो वाई टू है उसकी वैल्यू आपके पास कितनी है सेवन है। आप अप्लाई कर दीजिए, आपको कोऑर्डिनेट्स के अकॉर्डिंग डिस्टेंस मिल जाएगा। X two that means six minus three whole square plus seven minus four whole square. ठीक है, सॉल्व करेंगे तो सिक्स माइनस थ्री आपको मिलता है three, three square plus seven minus four is equal to three, so three square. Three square plus three square that means nine plus nine, ये हमारे पास हो जाता है एटीन। एटीन जो है अगर आप इसके फैक्टर्स करते हैं तो वो आपको नाइन इंटू टू मिलता है, तो जिसका स्क्वायर रूट थ्री हो जाएगा, बाहर आ जाएगा नाइन का तो, और रूट टू जो है वो अंदर रह जाता है। सो थ्री रूट टू हमारे पास इसका आंसर आ जाता है। अब आप ऑप्शन देखिए, ऑप्शन में आपको थ्री रूट टू जो है वो कौन से में मिल रहा है, ए में मिल रहा है। ठीक है, तो A is your answer. Next fifth question, what is the equation of line C D? Rekha C D का समीकरण क्या है? तो बच्चों सी के कोऑर्डिनेट्स देखो, आपके पास क्या है नाइन एंड फोर, ओके, और उसके बाद डी के कोऑर्डिनेट्स देखो आप, ये आपके पास क्या है सिक्स एंड वन। तो जो सी के कोऑर्डिनेट्स है ना, इनको आप ना x one y one suppose कर लीजिए, और जो डी के कोऑर्डिनेट्स हैं इनको आप एक्स टू और वाई टू सपोज कर लीजिए। तो आपके पास एक्स वन वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स वन की नाइन हो जाएगी and y one will be equal to four. Okay, similarly we can calculate the value of x two that is six and y two this is equal to one. अब स्टूडेंट्स आपको ना सी डी जो रेखा है, ओके, लाइन जो है सी डी, इसकी इक्वेशन चाहिए। इसका मीनिंग ये हुआ कि हम सी से जो डी पॉइंट है, ठीक है, हम ना यहाँ पर सी से डी को हम यहाँ पे मिलाएंगे। तो बच्चों ये हमारे पास लाइन हो जाती है, स्ट्रेट लाइन होती है, तो स्ट्रेट लाइन की ना एक इक्वेशन का एक फॉर्मूला होता है, ओके, तो वो मैं यहाँ पे नोट कर देती हूँ, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन, यानी कि सरल रेखा का समीकरण। तो इसके अकॉर्डिंग एक फॉर्मूला होता है जिसमें होता है y minus y one is equal to y two minus y one upon x two minus x one, और मल्टीप्लाई होगा यहाँ पर किससे, ये x माइनस एक्स वन से। हमें ना इस फॉर्मूले में वैल्यूज़ रख देनी है जो भी हमारे पास है, एक्स वाई वन जो भी एक्सेट्रा। ठीक है, हमारे पास y की वैल्यू नहीं है, हम तो एज इट इज़ रखेंगे y minus y one, y one की वैल्यू कितनी है four, okay, equals to y two that is equal to one minus y one that is equal to four, x two is six minus x one that is nine upon x minus x one that means nine. आप इसे सॉल्व कीजिए तो y minus four Clear. Next equals to one minus four हो जाएगा minus three and six minus nine भी हो जाएगा minus three and this will be equal to x minus nine. Minus three से माइनस थ्री ये आपका complete cancel, so it will be equal to x minus nine. तो बच्चों आपके पास यहाँ पे y माइनस फोर जो है वो किसके इक्वल आ चुका है, x माइनस नाइन के। क्लियर। अब हम ना y माइनस फोर जो है ना इसको ना राइट हैंड साइड ना शिफ्ट कर देते हैं। सो x y जो है इस तरफ आएगा तो माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस नाइन ऑलरेडी है, माइनस फोर यहाँ पे आएंगे तो प्लस के हो जाएंगे and this will be equal to zero. Clear. तो आपके पास यहाँ पे x minus y minus nine plus four कितना हो जाएगा, माइनस फाइव हो जाएगा। Okay, and that is equal to zero. So x minus y minus five is equal to zero. तो ये आपके पास कौन सा ऑप्शन हो जाता है, A option. Clear. So A option is your correct answer. तो बच्चों यहाँ पे हमारा ये जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन ये कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन। क्वेश्चन नंबर एटीन में हमारे पास जो कॉन्सेप्ट है उसके according an electrician has to repair an electric fault on a pole of height five metre. Students यहाँ पे ये जो पोल है आपके पास फाइव मीटर की हाइट का है। क्लियर। और एक इलेक्ट्रीशियन है, यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिक फॉल्ट हो चुका है और उसको उसे रिपेयर करना है। Clear. Next, she needs to reach a point one point three metre below the top of the pole to undertake the repair work. यानी कि वो जो भी रिपेयरिंग का काम करना चाहती है, जो भी इलेक्ट्रीशियन है, उसको इस मरम्मत का कार्य करने के लिए जो भी इस पोल का, ये जो पोल है ना आपके पास, इस पोल को मैं नेम दे देती हूँ ए बी। तो ए बी पोल का जो टॉप है दैट मीन्स ये यहाँ से वन पॉइंट थ्री मीटर डाउन आना पड़ता है, मतलब इस पॉइंट पे उसे आना पड़ता है। इसको हम यहाँ पर नेम दे देते हैं सी पॉइंट। क्लियर। सो बच्चा आपके पास यहाँ पे फिर ए सी की जो वैल्यू है वो क्या है, that is equal to one point three metre. Okay, और A B, A B that is the length of pole, और ये जो लेंथ ऑफ पोल है हमारे पास ये किसके इक्वल है, ये आपको क्वेश्चन में दे दिया है फाइव मीटर है लेंथ ऑफ पोल। इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारे पास क्या है, खंबे की ऊंचाई है। ठीक है बच्चा, खंबे की ऊंचाई है ये फाइव मीटर, ए बी की वैल्यू है ये। अब क्वेश्चन को आगे रीड करते हैं। According to that she puts a ladder making an angle of sixty degree with the ground to reach the point of fault. अब ये क्या करती है, जो भी रिपेयरर है इस पॉइंट पर एक लेडर रख देती है। लेडर आप देख रहे हो यहाँ पे इसने एक सीढ़ी रख दिया है, ठीक है, ये इसकी एक सीढ़ी है यहाँ पे। सीढ़ी आप जानते होंगे ना, लेडर इस तरह की होती है, तो इसने इसको ऐसे टिल्ट करके यहाँ पे रख दिया है। अब ये रख दिया है तो ये यहाँ पर सिक्सटी डिग्री का एंगल भी बन रहा है। ओके, तो इट मीन्स ये जो पॉइंट है मैं इसको यहाँ पर नेम दे देती हूँ डी। तो सी डी पॉइंट जो है वो क्या है हमारे पास, लेंथ है किसकी, लेडर की, यानी कि जो सी डी है उसकी ये क्या है यहाँ पे लंबाई है। तो हम यहाँ पे मेंशन कर लेते हैं A D, this is the length of ladder.
लेंथ ऑफ लेडर यानी कि सी डी की लंबाई। अब हम क्वेश्चन को देखते हैं कि क्वेश्चन में क्या कहा जाता है। फर्स्ट पार्ट देखो, what is the length of the ladder. आपको ये लेडर यानी कि सी डी जो है ये बताना है। अब बच्चों जो पोल है वो तो 90 डिग्री के एंगल पे होता है, मतलब ऐसे। तो आप देख रहे हो कि यहाँ पे एक ट्रायंगल आपको मिल रहा है, ट्रायंगल बी सी डी, और ये कैसा है आपके पास, राइट एंगल ट्रायंगल है। सो फर्स्ट क्वेश्चन को स्टार्ट करते हुए हम यहाँ पर लेते हैं इन ट्रायंगल बी सी डी, ठीक है, यानी कि त्रिभुज बी सी डी में। अब यहाँ पर आप देखो आपके पास क्या क्या वैल्यूज़ हैं। बी सी डी में आपके पास बी सी चाहिए एक तो। अब बी सी को अगर आप देखोगे, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो आपके पास ये डिस्टेंस है ना, यहाँ से लेकर यहाँ तक की, ये आपको चाहिए। तो आप बी सी को कैलकुलेट करने के लिए ए बी में से किसको माइनस कर दो, ए सी को। ए बी आपके पास फाइव है, ए सी आपके पास वन पॉइंट थ्री है, तो फाइव माइनस वन पॉइंट थ्री हमारे पास हो जाएगा थ्री पॉइंट सेवन। तो बी सी तो आपके पास इतना है, ठीक है, और जो भी एंगल बन रहा है यहाँ पे थीटा, वो आपका कितना है, सिक्सटी डिग्री है, and that is equal to angle D, ये आपका एंगल डी के इक्वल है। एंड हमें यहाँ पे क्या फाइंड आउट करना है, the length of the ladder, यानी कि सी डी की लंबाई, और सी डी की लंबाई हमारे पास क्या है, ए डी है, ए डी हमें फाइंड आउट करनी है। तो बच्चों ये जो भी हमारे पास यहाँ पे शेप मिल रही है राइट एंगल ट्रायंगल की, अगर हम देखें इसमें तो ये हमारा परपेंडिकुलर होगा और ये हमारा क्या होगा, हाइपोटेनस होगा, ठीक है। और ये वाली जो वैल्यू है ये हमारे पास क्या होगी, बेस की होगी। तो अभी इस कॉन्सेप्ट में हमें परपेंडिकुलर गिवन है और हमें हाइपोटेनस फाइंड आउट करना है। तो हम यहाँ पर परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस जिसमें लगता है वो वाला रेशियो यानी कि त्रिकोणमितीय अनुपात लेंगे, तो वो हमारे पास हो जाता है साइन थीटा। साइन थीटा का फॉर्मूला होता है हमारे पास परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। सबकी वैल्यूज रख दीजिए, sine theta that is equal to sixty degree equals to perpendicular. Perpendicular हमारे पास कितना है, बी सी, जो हमने अभी कैलकुलेट किया यहाँ पे, ये देखिए यहाँ से परपेंडिकुलर हमारे पास यहाँ पे कितना है, बी सी है, और हाइपोटेनस हमारे पास कितना है, सी डी है। तो हम ये वैल्यूज यहाँ पे रख देते हैं, ठीक है, B C upon C D. Sine sixty degree इसकी वैल्यू होती है root three upon two equals to B C. B C यानी कि जो परपेंडिकुलर है वो कितना है, थ्री पॉइंट सेवन अपॉन हाइपोटेनस, ये हमें फाइंड आउट करना है सी डी। सी डी जो है वो हमें यहाँ पे फाइंड आउट करना है, ठीक है। अभी मैंने यहाँ पे ए डी लिख दिया है, इसको ठीक कर लेना बेटा, यहाँ पे ये सी होगा, ओके। सी डी हमें यहाँ पे फाइंड आउट करना है। तो अब यहाँ पे हम देखते हैं इस क्वेश्चन के अंदर, तो सी डी की वैल्यू हमें नहीं पता, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, सी डी को रूट थ्री से मल्टीप्लाई किया, ठीक है, is equal to three point seven को यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई किया, तो थ्री पॉइंट सेवन इंटू टू हमारे पास होगा सेवन पॉइंट फोर, तो सी डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी seven point four divided by root three. Okay, इसका मतलब ये हुआ सेवन पॉइंट फोर को हमें वन पॉइंट सेवन थ्री टू से डिवाइड करना है। तो बच्चा जब हम इसको डिवाइड करते हैं ना तो हमारे पास आंसर मिलेगा four point two eight metre. Clear, four point two eight metre. आप देखिए ऑप्शन में आपके पास क्या है, ए ऑप्शन है, A option is your answer. Clear. अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, the distance of the pole from the feet of the ladder. अब आप यहाँ पे देख रहे हो कि आपके पास जो लेडर है उसका फीट कहाँ पे है, ये वाला पॉइंट है, ठीक है, दिस वन, ये आपके लेडर का फीट यानी कि लेडर का जो भी सीढ़ी है उसका पाद बिंदु है। पोल आपका यहाँ पे है, तो आपको यहाँ पर ये वाली दूरी बतानी है और ये वाली दूरी आपके पास क्या है, बी डी, ठीक है, अब बी डी भी बोल सकते हो या फिर अगर आप यहाँ से देखोगे इस कॉन्सेप्ट से तो इसका मतलब अब आपको बेस बताना है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये आपके पास क्या है, परपेंडिकुलर है और ये आपके पास क्या है, बेस है। तो आप यहाँ पर कौन सा कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे, टेन थीटा का, ठीक है। सो टेन थीटा इसकी वैल्यू होती है हमारे पास परपेंडिकुलर अपॉन बेस। थीटा की जगह आप लिखेंगे यहाँ पे सिक्सटी डिग्री और परपेंडिकुलर आपके पास कितना है, जो आपका पोल है, ठीक है, और पोल में वहाँ तक जहाँ तक रिपेयरिंग का वर्क होना है यानी कि बी सी। ओके, तो ये रिपेयरिंग का वर्क आपका यहाँ पे होना है, बी सी है, और उसके बाद आपको यहाँ पे फाइंड आउट क्या करना है, सी डी, ठीक है, या फिर एक बार देख लीजिए, हाँ फाइंड आउट करना है, sorry B D find out करना है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे B C upon B D, ठीक है। बी सी जो है उसकी वैल्यू थ्री पॉइंट सेवन है और बी डी हमें फाइंड आउट करना है। हम वैल्यूज़ रख देते हैं, टेन सिक्सटी डिग्री हो जाएगा root three equals to three point seven upon B D. यहाँ पे वन लीजिए, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो बी डी मल्टीप्लाई हो जाएगा किससे, रूट थ्री से, इज इक्वल टू थ्री पॉइंट सेवन। तो बी डी की वैल्यू आपके पास क्या होगी, this will be equal to three point seven upon root three, यानी कि थ्री पॉइंट सेवन को भी आप यहाँ पर वन पॉइंट सेवन थ्री टू से डिवाइड कर दीजिए, तो ये आपको मिलेगा टू पॉइंट वन थ्री सिक्स के इक्वल, और जिसको हम इसका अप्रोक्स वैल्यू यानी कि लगभग मान हम बोलेंगे दो पॉइंट एक चार, ठीक है। सो टू पॉइंट वन फोर यानी कि दो पॉइंट एक चार, तो बी ऑप्शन जो है वो हमारा आंसर हो जाता है। नेक्स्ट ले लीजिए question number third. Question number third में कॉन्सेप्ट क्या है कि यदि सीढ़ी जमीन के साथ तीस डिग्री का कोण बनाए, मतलब अब ये वाला जो कोण है ना, ये वाला जो एंगल है यहाँ पर कितना है, थर्टी डिग्री का। ओके, द लैडर जो है ये यहाँ पे रखी हुई है, this is placed at the angle thirty degree with the ground, then what should be the length of the ladder. अब आपको ये लेंथ बतानी है। तो स्टूडेंट्स जो हमने कॉन्सेप्ट लिया उसके अकॉर्डिंग ये हमारे पास ए बी पॉइंट है, ये सी पॉइंट है और ये है डी पॉइंट। हमें सी डी जो है वो कैलकुलेट करना है।
तो जो हमने वहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन में साइन 60 डिग्री लिया था, बस हम साइन क्या ले लेंगे यहाँ पे 30 डिग्री ले लेंगे, बाकी का same concept. Sine 30 degree that is equal to B C upon C D. Sine 30 degree की वैल्यू होती है one upon two B C. B C हमारे पास 3.7 आपको मिला था, आपने किया था ना अभी भी 5 में से 1.3 को माइनस किया था जब, और फिर उसके बाद सी डी, सी डी ये आपको कैलकुलेट करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए तो C D 3.7 point seven into two हो जाएगा 7.4। सो सी डी यानी कि ए ऑप्शन जो है वो आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourth, what should be the angle between ladder and pole. यानी कि ये जो आपके पास लेडर यहाँ पे प्लेस्ड है सी डी और ये जो आपका पोल है, इन दोनों के बीच में कितना एंगल होना चाहिए, ठीक है, खंबे और सी डी के बीच का कोण। तो बच्चों इसका मतलब आपको ये वाला कोण यहाँ पे एंगल जो है वो फाइंड आउट करना है। तो इस कॉन्सेप्ट को यहाँ पर आप एंगल सम प्रॉपर्टी के थ्रू जो है वो क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आप देखते हैं कि जब आप एंगल बी, एंगल ये वाला अगर मैं इसको नेम दूँ यहाँ पे एंगल सी और इसके बाद नेक्स्ट एंगल डी, इन तीनों को प्लस करते हो तो वैल्यू क्या होनी चाहिए 180 डिग्री। क्यों? क्योंकि ये आपकी एंगल सम प्रॉपर्टी है। एंगल सम प्रॉपर्टी जिसमें ये कहा जाता है कि जो भी त्रिभुज के तीनों कोण हैं उनका जो योग है हमारे पास वो क्या हो जाता है, वो हो जाता है 180 डिग्री, ठीक है। तो ये आपका कोणों का योग का गुणधर्म है। अगर हम इसको यहाँ पर यूज़ करते हैं तो एंगल बी का मान हमारे पास क्या है, ये देखो ये 90 डिग्री का कोण है, ठीक है। एंगल सी हमें यहाँ पे ज्ञात करना है। एंगल डी हमें यहाँ पर कितना दिया हुआ है, फिलहाल 60 डिग्री दिया हुआ है और ये इक्वल है किसके, 180 डिग्री के। तो कोण सी के लिए आप 180 डिग्री में से घटाएंगे 90 और 60 को, 90 और 60 आपके पास कितना हो जाएगा, 150 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो 180 में से 150 गया यानी कि 30 डिग्री आपका आंसर आ जाता है, 30 डिग्री। सो 30 डिग्री आप यहाँ पर देखिए इस क्वेश्चन में आपका बी पार्ट जो है वो आंसर हो जाएगा। Clear, question clear. Next question ले लेते हैं इसका फिफ्थ पार्ट। जहाँ मरम्मत कार्य होना है जमीन से उस बिंदु तक खंबे की क्या लंबाई होगी। देखो what is the length of the pole, ये पोल है आपके पास यहाँ पे है ना, फ्रॉम ग्राउंड यानी कि ग्राउंड से, where repair work is to be done, repair work आपका यहाँ हो रहा है तो आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक की वैल्यू जो है वो बतानी है। सो स्टूडेंट्स एक तरीके से ये आपका ए बी और ये सी पॉइंट था, तो आपको यहाँ पर बी सी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, जिसको हम ऑलरेडी जो है प्रीवियस में कर चुके हैं। ये देखिए आप यहाँ पे, यहाँ पे हमने बी सी की जो वैल्यू है ना वो कैलकुलेट किया है, ये देखो दिस वन। तो यही कॉन्सेप्ट अब आपको यहाँ पे यूज़ करना है फिफ्थ पार्ट में, मतलब आपको बी सी कैलकुलेट करना है। तो चलिए अब यहाँ पर लिख देते हैं B C that is equal to A B minus A C. A B की वैल्यू 5 है, बी सी की वैल्यू 1.3 है, सॉरी ए सी की वैल्यू 1.3 है, तो माइनस करोगे तो 3.7 metre, that means C option जो है वो आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19।
There are three sections of class tenth in Kendriya Vidyalaya Delhi Cantt. Kendriya Vidyalaya Delhi Cantt में कक्षा दस के तीन विभाग हैं, ठीक है, तीन विभाग। The total number of students in class tenth are hundred, यानी कि इन तीनों विभागों में जो तीनों सेक्शंस हैं इनमें सौ विद्यार्थी हैं। Okay, the marks obtained by the students in pre board exams are present in a table as shown as given below. जो भी विद्यार्थी हैं इनके प्री बोर्ड की यहाँ पे परीक्षा हुई है और इस प्री बोर्ड परीक्षा में उनके जो नंबर आए हैं, जो उनके प्राप्तांक आएंगे, जो मार्क्स आए हैं, वो हमें निम्न तालिका में दिखाए गए हैं। और कहा गया है the mean of the marks obtained is 53, जो भी यहाँ पे प्राप्तांक आए हैं उनका माध्य कितना है, तिरपन है। तो बच्चों ये जो सारणी है हमें दी हुई है, टेबल है ना, तो हमारा तो कॉन्सेप्ट यही होता है कि जब भी हमें इस तरह के क्वेश्चंस करने होते हैं, जो भी टेबल दी हुई होती है ना, हम उसको ना एज it is note कर लेते हैं वर्टिकल में। यानी कि सबसे पहले तो हम बात करते हैं इसके मार्क्स की, यानी कि प्राप्तांक। तो प्राप्तांक हमारे पास क्या क्या है, ज़ीरो से लेके ट्वेंटी है, फिर उसके बाद ट्वेंटी से लेके फोर्टी है, फिर है फोर्टी से लेके sixty, sixty to eighty and last है हमारे पास एटी टू हंड्रेड। तो ये नोट कर लिया, ठीक है। फिर है उसके बाद विद्यार्थियों की संख्या, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, विद्यार्थियों की संख्या। तो बच्चों जो भी हमें यहाँ पे संख्या दी होती है इसका मतलब वो हमें बारंबारता यानी कि एफ की वैल्यू दी हुई है, और ये फिफ्टीन है, ये एटीन है, ये ट्वेंटी वन है, ये ट्वेंटी नाइन है और ये है पी, ये हमें यहाँ पे गिवन है। अब लास्ट में यहाँ पे आप देखो, जब क्वेश्चन आप देख रहे थे तो क्वेश्चन में हमसे क्या बोला है कि जो भी विद्यार्थी हैं, टोटल जितने भी विद्यार्थी हैं वो कितने हैं, number of students there are hundred, hundred है। तो ये हमने अभी तक का फिलहाल जो भी हम कर सकते थे टेबल का काम यहाँ तक हमने कर लिया है, क्लियर। अब हम क्वेश्चन को देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखो, how many students got marks between eighty to hundred, eighty to hundred यानी कि अस्सी और सौ के बीच में कितने अंक प्राप्त किए गए। हम देख रहे हैं कि कितने अंक प्राप्त किए अस्सी से सौ तक के बीच में, यानी कि पी अंक प्राप्त किए हैं। तो बच्चों जब पी अंक अगर प्राप्त किए हैं तो अगर हम क्वेश्चन को देखें यहाँ पे, ये लीजिए इधर ही देख लेते हैं फिलहाल क्वेश्चन को। अगर आप देखोगे तो पी अंकों के लिए आप देखते हो कि पी कहाँ पर आ रहा है, इस पॉइंट पे आ रहा है। इसका मतलब है कि आप यहाँ पे सौ में से इन सब की वैल्यूज़ को माइनस कर दो, आपको पी का उत्तर मिल जाएगा, है ना। तो चलिए हम यहाँ पे यही काम करते हैं। So first question, first question में जितने भी टोटल बच्चे हैं हम सबको ऐड कर लेते हैं, फिफ्टीन, एटीन, ट्वेंटी वन और ट्वेंटी नाइन हमसे, और फिर साथ साथ में क्या है यहाँ पे प्लस पी और इक्वल्स टू क्या हंड्रेड। हमसे पूछा है कि एटी से हंड्रेड के बीच में कितने बच्चों के नंबर आए, तो वो हमने कहा पी आए, तो हम इस पी को यहाँ पे टोटल कर रहे हैं। तो चलो प्लस करते हैं, फिफ्टीन, एटीन, ट्वेंटी वन और ट्वेंटी नाइन, जब हम इन सबको प्लस करते हैं तो एटी थ्री मिलता है। Okay, eighty three plus P that is equal to hundred. So students P की वैल्यू कितनी हो जाएगी, हंड्रेड माइनस एटी थ्री, That means seventeen. तो आपका फर्स्ट जो आंसर है वो क्या हो जाता है, सेवनटीन, यानी कि सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर है। क्लियर। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के according what is the lower limit of modal class, यानी कि जो भी बहुलक वर्ग है उसकी निम्न सीमा आपको बतानी है। तो बच्चा जो बहुलक वर्ग होता है यानी कि जो मॉडल क्लास होता है ना, उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है यानी कि जो बारंबारता होती है वो सबसे ज़्यादा होती है, सबसे ज़्यादा अधिकतम बारंबारता सबसे ज़्यादा। तो हमने देखा था कि P की वैल्यू तो हमारे पास सेवनटीन आ जाती है, ठीक है, यानी कि P की जगह तो आप सेवनटीन लिखोगे। तो ये जितने भी आपके पास नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं इनमें सबसे ज़्यादा बारंबारता किसकी है, वो है आपके पास ट्वेंटी नाइन की, ठीक है। तो ट्वेंटी नाइन की अगर बारंबारता है तो इसका मतलब आप यहाँ पर लिख लीजिए, मैं यहाँ पे मेंशन कर देती हूँ सेकंड क्वेश्चन में कि यानी कि अधिकतम बारंबारता, पहले तो आप लिखेंगे अधिकतम बारंबारता यानी कि मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी, और वो हमारे पास कितनी आई है, ट्वेंटी नाइन। तो इसका जो वर्ग है यानी कि जो भी यहाँ पे इसकी जो क्लास है वो हमारे पास कौन सी है, देखिए अब आप यहाँ पे उनतीस, उनतीस किस में आ रही है, सिक्सटी टू एट्टी के में आ रही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसकी जो क्लास है मॉडल क्लास वो हमारे पास कितनी है, सिक्सटी टू एट्टी है। और जिसमें भी हमें क्या बताना है, लोअर लिमिट बतानी है यानी कि निम्न सीमा। तो सिक्सटी हमारी क्या हो जाती है, निम्न सीमा, जिसको हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं। सो सी ऑप्शन जो है वो हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन क्लियर। अब इसके बाद नेक्स्ट हम ले लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसमें हमसे क्या बोला है इसमें, what is the value of modal mark, यानी कि जो भी बहुलक अंक आ रहा है उसका मान क्या है, वैल्यू क्या है। तो बच्चों इसके लिए ना हम यहाँ पे मॉडल जो भी है मॉडल मार्क उसको कैलकुलेट करेंगे। मॉडल मार्क यानी कि बहुलक अंक, और उसके लिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है। तो मैं वो फॉर्मूला यहाँ पे पहले लिख देती हूँ, एल प्लस यहाँ पे F one minus F naught upon two F one minus F naught minus F two, और ये मल्टीप्लाई हो रहा है यहाँ पे किससे, एच से। अब वैल्यूज़ ले लेते हैं सब। सबसे पहले आपने देखा कि जो मॉडल क्लास है हमारे पास यानी कि जो भी हमारा बहुलक वर्ग आया है वो कितना आया है, साठ से अस्सी आया है, है ना, सिक्सटी टू एट्टी। तो इसका मतलब कुछ वैल्यूज़ तो हमें यहीं से ही मिल जाएंगी, जैसे कि एल लोअर लिमिट यानी कि निम्न सीमा वो कितनी है, सिक्सटी है, ठीक है। और एच, एच यानी कि क्लास इंटरवल, दोनों का जो अंतर आता है वर्ग अंतराल, वो कैसे निकालोगे, अस्सी माइनस साठ, eighty minus sixty that is equal to twenty. अब कॉन्सेप्ट आया आपके पास किस किस का, एफ वन का, एफ नॉट का और एफ टू का। बच्चों एफ वन जो होता है हमारे पास यहाँ पे जो भी मॉडल क्लास है उसकी फ्रीक्वेंसी होती है, तो मॉडल क्लास आपने देखा कि आपके पास कौन सी है, सिक्सटी टू एटी में आपके पास है ये ट्वेंटी नाइन, तो इसका मतलब इसकी जो वैल्यू होगी वो हमारे पास होगी एफ वन, ओके। इससे प्रीसीडिंग जो होगी वो होगी एफ नॉट, मतलब पहले वाली, और इसके बाद वाली जो होगी वैल्यू वो होगी एफ टू। तो आपके पास एफ वन है ट्वेंटी नाइन, एफ नॉट है ट्वेंटी वन और एफ टू है पी, और जिसकी वैल्यू हमारे पास कितनी आई थी, सेवनटीन आई थी। तो हम इन सबकी वैल्यूज़ को ना यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं, पहले मेंशन कर देंगे फिर अप्लाई कर लेंगे, ठीक है। F one that is equal to twenty nine, F naught is equal to twenty one and F two that is equal to seventeen. अब हम क्या करेंगे, इन सारी वैल्यूज़ को ना यहाँ पे ये जो फॉर्मूला है इसमें अप्लाई कर देंगे, ठीक है, इस सूत्र में रख देंगे और फिर हमें यहाँ पे मॉडल मार्क जो है वो मिल जाएगा। तो मॉडल मार्क जिसको मैं शॉर्टकट में यहाँ पे एम एम से डिनोट करती हूँ, ठीक है। एल, एल की वैल्यू है sixty plus F one, F one आपके पास है twenty nine minus F naught यानी कि ट्वेंटी वन, और उसके बाद अपॉन में है two F one, two F one यानी कि two into twenty nine minus F naught twenty one minus seventeen, ठीक है। और यहाँ पे ये मल्टीप्लाई किसके साथ हो रहा है, ब्रैकेट क्लोज होने के बाद एच, और एच की वैल्यू है हमारे पास कितना, ट्वेंटी। अब हमें क्या करना है, इसको सॉल्व करना है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अच्छे से, है ना। Sixty plus twenty nine minus twenty one हमारे पास होगा एट, ओके। टू को ट्वेंटी नाइन से हमने मल्टीप्लाई किया तो फिफ्टी एट मिला, और ट्वेंटी वन इंटू सेवनटीन मतलब ट्वेंटी वन और सेवनटीन हमारे पास कितना हो जाएगा यहाँ पे थर्टी एट हो जाएगा, और मल्टीप्लाई हो रहा है ये ट्वेंटी से। आगे सॉल्व कीजिए, sixty plus okay eight upon fifty eight minus thirty eight हो जाएगा ट्वेंटी, और ये मल्टीप्लाई हो रहा है ट्वेंटी से। तो हम ना यहाँ पे देखते हैं कि ट्वेंटी से twenty cancel, so sixty plus eight यानी कि सिक्सटी एट हमारा आंसर आ जाता है। क्लियर। अब हम देखते हैं कि सिक्सटी एट जो है वो कौन सा ऑप्शन है। चलिए देखिए सिक्सटी एट ये हमारे पास यहाँ पे डी ऑप्शन हो जाता है। क्लियर बच्चा। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है इसका ये भी यहाँ पे क्लियर हो गया क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का। अब नेक्स्ट है हमारे पास what is the value of summation F I X I, यानी कि जो भी हमारे पास एफ आई एक्स आई है टोटल, इन सब का समेशन क्या है, योग क्या है इनको। तो जो हमने यहाँ पे टेबल बनाई थी ना, हम उस टेबल में देखते हैं कि हमारे पास हम क्या क्या है। फिलहाल हमें चाहिए summation of F I X I, इसका मतलब ये है कि हमारे पास एफ की तो वैल्यू है, एक्स की वैल्यू नहीं है, तो हम सबसे पहले एक्स निकालेंगे। एक्स यानी कि क्लास मार्क यानी कि वर्ग चिन्ह, तो उसको हम कैसे निकालते हैं कि यहाँ पर हम देखते हैं कि जो भी वर्ग अंतराल है, जैसे जीरो और बीस है ना, तो हमने जीरो और बीस को प्लस किया, कितना मिला ट्वेंटी, और ट्वेंटी को टू से डिवाइड किया तो टेन आया। क्लियर। नेक्स्ट अब देखो ट्वेंटी और फोर्टी के मिडिल वैल्यू क्या होती है, थर्टी, फोर्टी और सिक्सटी की मिडिल वैल्यू फिफ्टी, सिक्सटी और एट्टी की मिडिल वैल्यू सेवेंटी, और एट्टी और नाइन्टी की मिडिल वैल्यू नाइन्टी। अब हमें चाहिए एफ आई एक्स आई, ये हमारे पास एक्स आई की वैल्यू है और ये एफ आई की, हम इनका ना यहाँ पे क्या कर देते हैं मल्टीप्लिकेशन। तो फिफ्टीन को टेन से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। ये देखो एफ आई कितना है फिफ्टीन, एक्स आई है टेन, फिफ्टीन को टेन से मल्टीप्लाई किया हमें मिला वन फिफ्टी, अगेन अब हम 18 को 30 से मल्टीप्लाई करेंगे, 18 थ्री जा फिफ्टी फोर होता है, तो ये मिला हमें 540। फिर 21 को हमने 50 से मल्टीप्लाई किया, ट्वेंटी वन फाइव ज़ा one hundred five and one zero. Next time अब हम 29 को 7 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, 29 सेवन जा हो जाता है 2030, ओके। और उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास P, और P की वैल्यू हमने कैलकुलेट की थी, वो हमारे पास कितनी आई थी, 17 आई थी। 17 को हम 9 से मल्टीप्लाई करें, यानी कि 17 नाइन जा and that is equal to 153, okay, और एक सिंगल ज़ीरो। तो ये हमारे पास वैल्यूज हो जाती है एफ आई एक्स आई के टोटल, मतलब हर एक एक कॉलम की। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे प्लस कर देना है, समेशन का मतलब हो गया प्लस, इन सबको ऐड कर देना है। तो चलिए ऐड करते हैं, लास्ट में ज़ीरोज़ हैं तो यहाँ पे ज़ीरो, फिर फाइव और फोर नाइन और फाइव हो गया फोर्टीन, फोर्टीन और सिक्स हो गया हमारे पास कितना ट्वेंटी, ट्वेंटी का टू हो गया ऊपर, टू और वन हो गया three, three and five eight, eight and ten हो गया एटीन, एटीन और ट्वेंटी हो गया थर्टी एट, थर्टी एट और फिफ्टीन हमारे पास कितना हो गया फिफ्टी थ्री। सो ये हमारे पास वैल्यू आ जाती है five three double zero. Clear बच्चा, समझ में आ गया? Very good. Five three double zero that means B option is the correct answer. Clear? Next question जो है इसके बाद यहाँ पे है question number fifth, what is the upper limit of median class, माध्यक वर्ग की ऊपरी सीमा। तो बच्चा माध्यक वर्ग बोल दिया यानी कि मीडियन बोल दिया, तो हमें क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी यानी कि संचयी बारंबारता चाहिए, ठीक है। तो अब जो हमारा नेक्स्ट वर्क होगा यहाँ पे वो क्या होगा, क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी को कैलकुलेट करना। तो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी में जो हम फ्रिक्वेंसीज होती हैं इनको प्लस ऑन करते जाते हैं। जैसे यहाँ सबसे फर्स्ट क्या है 15, ठीक है। फिर नेक्स्ट टाइम में 15 को 18 से प्लस किया, 15 प्लस 18 कितना हो गया 33, और फिर उसके बाद 33 को 21 से प्लस किया equals to 54, okay. Then 54 plus 29 कितना मिला, 54 और 9 हो गया 63, 63 और 20 हो गया 83, और फिर लास्ट में 83 प्लस पी, पी की वैल्यू है 17, दैट मीन्स 100। तो ये हमारे पास सी एफ आ जाता है। अब सिंस यहाँ पे हमें क्या करनी है, मीडियन क्लास जो है ना वो फाइंड आउट करनी है। तो बच्चों जब भी हम मीडियन क्लास यानी कि माध्यिका वर्ग जो है वो ज्ञात करते हैं ना, तो उसमें हम देखते हैं एन बाई टू की वैल्यू, ठीक है। एन बाई टू हम यहाँ पे चेक करते हैं। तो बच्चों एन जो है हमारे पास यानी कि सारी फ्रिक्वेंसीज का ऐड है, यानी कि जितने भी बच्चे हैं वो सब। तो कितने बच्चे हैं हमारे पास, 100 है। तो 100 हमारे पास कैसा नंबर हो जाता है, इवन नंबर हो जाता है, यानी कि सम संख्या हो जाती है।
तो जब सम संख्या होती है तो हम जो माध्यिका का वर्ग निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं, उसमें हम लेते हैं एन बाई टू वाला वर्ग, कि वो हमारा जो भी होता है, यानी कि एन इसमें आप टू से डिवाइड कर दीजिए तो हंड्रेड है, हंड्रेड में टू से डिवाइड किया तो हमारे पास फिफ्टी आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद हम क्या करते हैं, N by two plus one ले लेते हैं, तो N by two plus one यानी कि फिफ्टी प्लस वन, तो वो हमारे पास fifty one, fifty first term जो है वो हमारे पास यहाँ पे आ जाती है, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट ये हुआ बच्चों यहाँ पे कि आपको या तो फिफ्टी वाली टर्म चाहिए या फिर आपको फिफ्टी फर्स्ट वाली टर्म चाहिए। और इन सब के लिए अब आप यहाँ पे क्या करेंगे, तो नेक्स्ट स्टेप होगा हमारा सी एफ देखना, ठीक है। सी एफ में हम यहाँ पर देखेंगे कि फिफ्टीथ और फिफ्टी फर्स्ट टर्म जो है वो हमें कहाँ देखने को मिलती है। तो जो हमने सी एफ कैलकुलेट किया उसमें आप बच्चों देखो कि 54 यहाँ पे आता है, इसका मतलब 33 तक तो यहाँ पे आ रहा है और 33 से जो अबव आ रहा है वो आपके पास यहाँ पे आ रहा है, तो 50 और 51 भी यहाँ पे आएगा। तो ये अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो ये कौन सा हमारे पास क्लास आ जाता है, 40 टू 60। तो ये जो 40 टू 60 यानी कि 40 से 60 होगा, यही हमारा क्या होगा, मीडियन क्लास होगा, ठीक है। तो बच्चों आपको यहाँ पे आपकी मीडियन क्लास मिल जाती है, माध्यिका वर्ग, और जो मैंने आपको अभी अभी कितना बताया 40 टू 60। अब इसकी जो ऊपरी सीमा आपको बतानी है, ऊपरी सीमा यानी कि इसकी अपर लिमिट, तो अपर लिमिट जो होती है वो हमारे पास राइट हैंड साइड वाली वैल्यू होती है, दैट मीन 60। सो 60 आपका आंसर आ जाता है। अब 60 आप देखिए ये आपका यहाँ पे कौन सा ऑप्शन आता है, सी ऑप्शन, ठीक है। सी ऑप्शन जो है वो आपका यहाँ पे करेक्ट जो है आंसर हो जाता है। सो क्वेश्चन नंबर 19 हमारा कंप्लीट होता है। अब हम लेते हैं question number 20। For seventy first Republic Day parade on twenty six January two thousand twenty one in Delhi, Captain R S Meal is planning for parade of following two groups. बच्चों सेवनटीन्थ पब्लिक रिपब्लिक डे को यानी कि ट्वेंटी सिक्स दो हज़ार इक्कीस को यहाँ पे जब गणतंत्र दिवस का परेड है तो इसमें जो कप्तान है आर एस मील, वो क्या करते हैं, दो समूहों में परेड की योजना बना रहे हैं। फर्स्ट कॉन्सेप्ट क्या है, first group of army contingent of 624 members behind an army band of 32 numbers. ये देखो, ये ध्यान से समझो आप क्या कह रहे हैं, first group of army contingent, इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे पहले तो आर्मी को लेके आना चाहते हैं यानी कि सेना को, ठीक है। और सेना भी कैसे होनी चाहिए कि पहले तो 32 सदस्य यानी कि 32 मेंबर्स होने चाहिए और उनका एक बैंड होना चाहिए, ओके। और उस बैंड के पीछे 624 जो मेंबर्स हैं आर्मी के वो चलने चाहिए। तो ये तो हो गया इनका first concept, clear. And next अगर अब आप यहाँ पे देखते हो तो इसमें यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या है, Second group of CRPF troops with 468 soldiers behind the 228 members of bikers. इसका मीनिंग ये हुआ कि पहले तो 228 बाइकर्स चलेंगे और फिर उनके पीछे चार सौ अड़सठ सैनिक यहाँ पे आएंगे, ठीक है। और ये कौन से हैं? सीआरपीएफ सैनिक हैं, इनका दूसरा समूह। तो बच्चों कॉन्सेप्ट समझ में आया? मतलब पहली बार में तो ये क्या चाहते हैं, ये सिर्फ चाहते हैं आरएस मील कि फर्स्ट टाइम में तो आर्मी चलनी चाहिए, और आर्मी भी कैसे चलनी चाहिए कि पहले तो यहाँ पे आर्मी बैंड आना चाहिए, ठीक है। आर्मी का बैंड बोला है ना इन्होंने, और उसमें कितने सदस्य होने चाहिए? बत्तीस सदस्य होने चाहिए। फिर उसके बाद सोल्जर्स यहाँ पे चलने चाहिए, ओके। और जो भी सोल्जर्स यहाँ पे चल रहे हैं आर्मी के यहाँ पे, वो कितने हैं? दे आर 624। तो फर्स्ट ग्रुप तो ये है आपके पास। और अगर आप सेकंड ग्रुप का कॉन्सेप्ट लेते हैं तो सेकंड ग्रुप में सीआरपीएफ की बात की जा रही है। तो सीआरपीएफ में पहले तो आपके पास है बाइकर्स, ठीक है। और जो बाइकर्स हैं बच्चों वो हमारे पास कितने हैं? 228। और उसके बाद यहाँ पे सोल्जर्स जो हैं सीआरपीएफ वाले जो मूव ऑन करेंगे, ठीक है। फर्स्ट में आर्मी है, सेकंड में सीआरपीएफ है, और वो हमारे पास कितने हैं? 468 है। तो ये हमारा कॉन्सेप्ट है। अब इस कॉन्सेप्ट को हम स्टार्ट करते हैं। फिर आगे क्या है क्वेश्चन के अंदर, these two groups are to march in the same number of column. Same number of column चाहिए यहाँ पे। जैसे कि आप यहाँ पे फिगर में भी देख पा रहे हो कि अगर ये फर्स्ट है, ये second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eight, nine, ten, eleven, twelve, तो इनके पीछे ही बाकी के जो सोल्जर्स हैं वो चलने चाहिए। तो ये सेम ग्रुप होना चाहिए। मतलब अगर आर्मी के यहाँ पर इतने ग्रुप्स हैं तो उतने ही ग्रुप यहाँ पर किसके होने चाहिए? सीआरपीएफ के होने चाहिए, ठीक है। समझ में आया? तो इसका मतलब इन दोनों समूहों को समान संख्या में कॉलम में मार्च करना है। And this sequence of soldiers is followed by different states of Jhanki which are showing the culture of the respective states. और ये जो सैनिकों का क्रम है, इसके बाद अलग-अलग झांकियां हैं यहाँ पे जो संबंधित राज्यों की संस्कृति को दिखाती है। तो चलिए हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। First concept, what is the maximum number of columns, ठीक है। Maximum number of columns that means अधिकतम स्तंभ, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा, in which the army troop can march, जिसमें सेना की जो टुकड़ी है वो मार्च कर सकती है। तो बच्चों जो सेना की टुकड़ी का अगर आप कॉन्सेप्ट लोगे तो फर्स्ट क्वेश्चन में अगर हम देखें तो आर्मी बैंड के एक तो 32 चाहिए यहाँ पे, और एक हमारे पास क्या है 624 है, और यहाँ पे आपको मैक्सिमम नंबर बोला है, ठीक है। तो जब भी आपको मैक्सिमम नंबर बोला जाएगा इसका मतलब आपको यहाँ पे H C F find out करना है, ठीक है। एच सी एफ आप फाइंड आउट करेंगे तो 32 और 624 का करेंगे। तो 32 के अगर हम प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं तो बच्चा सब यहाँ पे 2 ही आता है, ठीक है। और कितनी बार आता है? 5 टाइम आता है।
तो आपको यहाँ पे क्रॉस चेक कर लो, चाहे टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन एंड सिक्सटीन टू जा thirty two. Clear? And next अब आप करते हैं सिक्स ट्वेंटी फोर। तो सिक्स ट्वेंटी फोर को जब आप प्राइम फैक्टराइजेशन यानी कि अभाज्य गुणनखंड करोगे तो वो आपको मिलेगा two into two into two into two into thirty nine, thirty nine या फिर आप बोल सकते हैं थ्री इंटू थर्टीन। ठीक है, आपको अभाज्य गुणनखंड तो करना आता ही होगा, बिल्कुल आता ही होगा, नहीं आता है तो चलिए देख लेते हैं, यहाँ से समझ लीजिएगा। टू से डिवाइड किया, टू थ्री जा सिक्स, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, फिर अगेन टू से किया, टू वन जा टू, फिर टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, फिर टू से किया टू सेवन जा फोर्टीन एंड टू एट जा सिक्सटीन, अगेन टू से किया टू थ्री जा सिक्स एंड टू नाइन जा एटीन, फिर थ्री से थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, अगेन थर्टीन वन जा थर्टीन। तो इस तरीके से आप अभाज्य गुणनखंड यानी कि प्राइम फैक्टराइजेशन करते हैं। अब आपको बोला है मैक्सिमम नंबर, जैसे हमने बोला कि इसका मतलब हो जाता है एच सी एफ, तो एच सी एफ में हम कॉमन लेते हैं जो दोनों के अंदर हो। तो बच्चों देखो ये दो है, ये भी यहाँ पे दोनों के अंदर है, ये भी यहाँ पे दोनों के अंदर है और एक ये दो। तो यहाँ पे टू कितनी टाइम आया, यानी कि फोर टाइम, फोर टाइम्स। ठीक है, मल्टीप्लाई कर लीजिए, टू वन जा वो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट एंड एट टू जा सिक्सटीन। तो सिक्सटीन आंसर हमारा होगा यहाँ पे। ठीक है, यानी कि सोलह कॉलम बनने चाहिए। ओके बच्चा, मतलब ऐसे जैसे कॉलम बनेंगे ना हमारे पास, इस तरीके से हमारे पास यहाँ पे सोलह कॉलम बनने चाहिए जिनमें आर्मी ट्रूप जो है वो चलेंगी और फिर उसके बाद में उनके सोल्जर्स यानी कि जो भी है मेंबर्स हैं वो चलेंगे। So B option is the correct answer. Okay, next, what is the maximum number of columns in which the CRPF troop can march. अब आपको अधिकतम स्तंभ बताने हैं जिसमें सीआरपीएफ की टुकड़ी मार्च कर सके। तो सीआरपीएफ में तो दो सौ अट्ठाईस और चार सौ अड़सठ है, ये है। तो इसका मतलब अब आपको सेकेंड टाइम में इन दोनों का एचसीएफ चाहिए, H C F of two two eight and four six eight. तो आप यहाँ पे प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से भी कैलकुलेट कर सकते हैं एचसीएफ, या फिर आप जो यूक्लिड डिवीजन लेमा है जो हमने फर्स्ट चैप्टर में डिस्कस की थी, हम उसके अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। तो मैं आपको वो वाला तरीका बता देती हूँ, इससे आपके दोनों जो तरीके हैं उनका रिवीजन हो जाएगा। तो 468 में आपने 228 से डिवाइड किया, कितनी बार जाएगा डिवीजन, टू टाइम्स, टू एट ज़ा सिक्सटीन, कैरी वन हो गया, फिर ट्वेंटी टू टू ज़ा फोर्टी फोर, फोर्टी फोर और वन आपके पास कितना हो जाता है फोर्टी फाइव। माइनस कीजिए, एट माइनस सिक्स टू हो गया, सिक्स माइनस फाइव हो गया आपके पास वन। अब हम क्या करते हैं, ट्वेल्व में ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे टू हंड्रेड ट्वेंटी एट में, डिवाइड करो। अब आप देखते हो ट्वेल्व को बच्चा जब हम यहाँ पे डिवाइड करने चलते हैं, एक तो वन टाइम जाएगा, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, फिर ट्वेंटी टू में से ट्वेल्व माइनस होगा तो कितना बचा टेन, टेन और एट हो गया one hundred eight, twelve nine जा वन हंड्रेड एट, यानी कि वन नाइन, नाइनटीन टाइम जो है पूरा डिवीजन चला जाएगा। ओके, रिमाइंडर क्या बचेगा ज़ीरो। तो जब रिमाइंडर जो बच जाता है ज़ीरो बच जाता है आपके पास, तो उस समय एचसीएफ क्या होता है, जो भी हमारा लास्ट डिवीज़र होता है, ठीक है, लास्ट डिवीज़र यानी कि जो भी हमारा अंतिम भागफल होता है वही हमारा क्या हो जाता है, सॉरी अंतिम भागफल नहीं, इसमें हम बोलेंगे अंतिम भाजक। हम्म ठीक है, तो जो हमारा अंतिम भाजक होता है वही हमारा क्या हो जाता है, एचसीएफ होता है, यानी कि बारह आंसर आ जाएगा। तो जो भी सीआरपीएफ है उनकी जो टुकड़ी है अगर वो मार्च करना चाहे तो वो कितने टुकड़ों में कर सकती है, बारह में कर सकती है। ठीक है, C option is the correct answer. अब थर्ड पार्ट देखते हैं। Third part, what is the maximum number of column in which total army troop and CRPF troop together can march past. अब बच्चों आपको यहाँ पे बताना है अधिकतम स्तंभ, थर्ड पार्ट में अधिकतम स्तंभ जिनमें सेना की टुकड़ी और सीआरपीएफ की टुकड़ी एक साथ मार्च कर सकती है। तो बच्चा जो आर्मी ट्रूप है उसके कॉलम कितने हैं, यानी कि जो सेना की जो टुकड़ी है उसके कितने कॉलम आए थे हमारे पास, मैक्सिमम कॉलम, ठीक है, मैक्सिमम कॉलम वो हमारे पास आए थे सिक्सटीन। इसको हम यहाँ पर लिखेंगे अधिकतम स्तंभ, और वो भी किसके, सेना की टुकड़ी के। और इनकी संख्या हमारे पास कितनी आई थी, सेना की टुकड़ी के अधिकतम स्तंभ आए थे सोलह, ठीक है। और जैसे अधिकतम स्तंभ सेना की टुकड़ी के लिए आए थे ऐसे ही मैक्सिमम नंबर यहाँ पे हमने सीआरपीएफ ट्रूप के लिए भी निकाले थे, और बच्चा वो हमारे पास कितने आए थे, दैट वाज ट्वेल्व, वो हमारे पास आए थे बारह, ठीक है। सीआरपीएफ के अधिकतम स्तंभ, अधिकतम कॉलम है ये, तो ये हमारे पास आए थे बारह। अब हमसे पूछा है कि जिसमें ये दोनों एक साथ मार्च कर सके, दोनों ही एक साथ मार्च करेंगे, यानी कि हमें सिक्सटीन और ट्वेल्व का एलसीएम चाहिए। तो बच्चों चलो निकालो, सिक्सटीन में डिवाइड कर दो ट्वेल्व से, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, कितना बचा फोर। अब आप फोर से डिवाइड करोगे ट्वेल्व में, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ज़ीरो, ठीक है। तो लास्ट डिवीज़र क्या है, फोर है, तो एच सी एफ क्या आया, फोर। बच्चों ये मैं आपको ना यहाँ पे डिवीजन मेथड से इसलिए करा रही हूँ ताकि आपकी इसकी भी प्रैक्टिस हो जाए, ओके, वरना प्राइम फैक्टराइजेशन तो आपको आता ही है ईजिली, बहुत अच्छे से आता है। तो फोर जो है आपका, यानी कि बी पार्ट जो है वो आपका आंसर आ जाता है, ठीक है। थर्ड पार्ट हो गया। अब चलिए देखते हैं इसका फोर्थ पार्ट। सीआरपीएफ सैनिकों की संख्या और बाइकर्स की संख्या में से क्या घटाया जाना चाहिए ताकि उनका अधिकतम कॉलम सेना की टुकड़ी के अधिकतम कॉलम के बराबर हो। मतलब what should be subtracted with the number of CRPF soldiers. बच्चों जो सीआरपीएफ सोल्जर्स थे उनके जो नंबर्स थे हमारे पास क्या क्या थे, टू ट्वेंटी एट और साथ साथ में दूसरा क्या था फोर सिक्सटी एट। टू ट्वेंटी एट तो हमारे पास बाइकर्स थे, ठीक है, और जो फोर सिक्सटी एट थे हमारे पास वो हमारे पास क्या थे, सोल्जर्स थे। तो अब ये कह रहे हैं कि हम इनमें से क्या नंबर जो है वो माइनस करें, मतलब आपको इनमें से कुछ ना कुछ माइनस करना है। सपोज करो आप एक्स माइनस कर रहे हो, फिर and so their maximum number of column, कि इनका जो मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम है That is equal to the maximum number of column of army troop, यानी कि वो उनके आर्मी के ट्रूप के साथ मैच कर जाए। तो बच्चों जो इनका जो मैक्सिमम कॉलम है, मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम, वो हमारे पास कितना आया था? मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम, इसका मतलब अधिकतम स्तंभ सीआरपीएफ के, ये हमारे पास आए थे 12, ठीक है। और अगर हम आर्मी की बात करें तो आर्मी के ये हमारे पास कितने थे? 16 थे। इसका मतलब ये हुआ कि हमारा जो ये है एचसीएफ वो क्या होना चाहिए? 16 होना चाहिए। दोनों में ही क्या होना चाहिए? 16 होना चाहिए। तो हम एक काम करते हैं, 228 में ना 16 से डिवाइड कर देते हैं, क्योंकि हमें एचसीएफ कितना चाहिए? 16 चाहिए। अब चलो डिवाइड करो, 16 वन जा 16, माइनस किया 6 8, 16 फोर जा 68, 16 फोर जा 64, तो माइनस करने पे आपको कितना मिला? 4। अब बच्चों आप ये देखो कि ये जो 228 है, आपने जब इसमें 16 से डिवाइड किया तो हमारे पास रिमाइंडर कितना आया, यानी कि शेषफल कितना आया? 4। अगर ये शेषफल नहीं होता, यानी कि 228 में से आप ऐसे 4 घटा के देखो तो कितना आता आपके पास? 224। फिर 224 में आप 16 से भाग दे के देखो, एक बार डिवाइड करो, 16 वन जा 16 माइनस सिक्स फोर, फिर 16 फोर जा 64, रिमाइंडर क्या बचा? 0। इसका मतलब ये हुआ कि इसमें से हम 4 माइनस कर देंगे तो फिर क्या होगा कि जो सीआरपीएफ ट्रूप है वो भी 16 वाले फैक्टर्स में आ जाएगी, यानी कि 4 जो है बाइकर्स उनको माइनस कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे जो x है इसकी वैल्यू कितनी हो गई है? 4। अब आपको 468 सोल्जर्स, अगर ये x1 ले लूँ, इसको x2 ले लूँ, तो आप सोल्जर्स के लिए कैसे निकालोगे? तो जैसे हमने 228 में डिवाइड किया था 16 से, ऐसे ही हम 468 में भी 16 से डिवाइड करेंगे। सो 16 वन जा 16, 16 टू जा 32, तो आपका यहाँ पे डिवीजन जाएगा 2 टाइम्स, ठीक है। 16 टू जा 32, माइनस किया बचा 148, तो 16 नाइन जा हमारे पास कितना हो जाता है? 144। यहाँ पे भी रिमाइंडर कितना आया? 4। इसका मतलब 4 बाइकर्स हम माइनस करेंगे और 4 बाइकर्स के साथ साथ में हम क्या माइनस करेंगे? 4 सोल्जर्स। अगर हमें 16 रखने हैं, ठीक है, 16 रखने हैं तो हम इतना करेंगे। तो ये हमारा कौन सा आंसर आ जाता है? ए आपका आंसर आ जाता है दोनों में, 4 सैनिक और 4 bikers, okay, 4 soldiers and 4 bikers. लेकिन अब देखो जरा क्वेश्चन को, अभी तो आपको सब्ट्रैक्ट करने को बोला था, अब आपसे क्या कह रहे हैं? प्लस करने की बात कर रहे हैं। What should be added, CRPF की सैनिकों की संख्या और बाइकर्स की संख्या में से क्या जोड़ें ताकि अधिकतम कॉलम सेना की टुकड़ी के अधिकतम कॉलम के बराबर हो। भाई देखो अभी तो माइनस करने को बोला था, अब आपसे क्या कह रहे हैं? प्लस करो। क्या प्लस करोगे? तो जो आपके बाइकर्स हैं ठीक है, बाइकर्स कितने हैं? 228। और जो आपके सोल्जर्स थे वो आपके पास कितने थे? 468। अब बच्चों आपने जब यहाँ पे 16 से डिवाइड किया था, आपने अभी भी डिवाइड किया था ना 16 से, तो 16 से जब आप डिवाइड कर रहे थे तो आपके पास 228 में डिवाइड किया जब आपने 16 से, तो आपके पास शेषफल कितना आया था? 4। ठीक है, इसका मतलब 228 में 4 से भाग दे रहे थे तो पूरा भाग नहीं जा रहा था। अब यहाँ पे सिर्फ 4 आया था ना, अगर आप 16 और 4 इन दोनों में अंतर देखो तो कितना हो जाएगा? 16 माइनस 4 यानी कि 12। ठीक है, तो एक काम करो 228 में 12 को ऐड करो, कितना आएगा? 240, है ना। अब 240 में आप 60 से डिवाइड करके देखो और बताओ कि कंप्लीट डिवीजन जाता है या नहीं। 16 वन जा 16, 8 बचा 80, 16 फाइव जा 80। देखो कंप्लीट डिवीजन चला गया ना, कुछ रिमाइंडर नहीं बचा। इसका मतलब क्या ऐड किया आपने? 12। ठीक है, अब ऐसे ही हमने जब 468 में डिवाइड किया था तब भी यहाँ पे 4 ही रिमाइंडर बचा था, यानी कि 16 में से अगर हमें यहाँ पे शेषफल 0 बचाना है तो इसमें प्लस क्या करना पड़ेगा? 12 ऐड करना पड़ेगा। ठीक है, तो हम यहाँ पे इसमें भी प्लस ट्वेल्व ऐड करेंगे तो टू फोर्टी हो गया, और इसमें भी प्लस ट्वेल्व ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? फोर एट्टी। ठीक है, अब फोर एट्टी में डिवाइड करके देखो सिक्सटीन से, सिक्सटीन थ्री जब फोर्टी एट और यहाँ पे बचेगा ज़ीरो, तो ये हो गया ज़ीरो। ठीक है, तो रिमाइंडर क्या हो गया? ज़ीरो हो गया। तो बच्चों यहाँ पे आपको क्या ऐड करोगे? ट्वेल्व ऐड करोगे। सो ये रहा ऑप्शन बी, बी ऑप्शन हमारा आंसर हो जाता है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे ये जो आपका कॉन्सेप्ट है पार्ट ए का सेक्शन नंबर टू कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना। Thank you so much for watching my channel.